Hello guys, welcome to Cookwith7vik's mom. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला ये breakfast, जिसे बनाना है बेहद आसान और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मैक्सिमम इसमें 10 मिनट लगते हैं और इस 10 मिनट में बन के रेडी हो जाता है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक बॉल में प्याज लेना है, जिसे मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर दिया है। साथ ही टमाटर लेंगे, इसे भी बिल्कुल बारीक चॉप करना है। शिमला मिर्च, इसे भी हमें बिल्कुल बारीक चॉप कर देना है। और साथ ही इसमें एक तिहाई चम्मच हमें गार्लिक का पेस्ट लेना है, धनिया के पत्ते लेने हैं और साथ ही इसमें हमें एक से दो हरी मिर्च को छोटे साइज़ में कट करके इसमें ऐड कर देना है। और अब ये जो है 1 कप हमें बेसन लेना है और इसके साथ ही हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं, जिसके लिए मैंने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला है, कश्मीरी मिर्च ऐड की है थोड़े से कलर के लिए। तो बस इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका हमें जो है एक बैटर रेडी कर लेना है। तो बस इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इस कंसिस्टेंसी का बैटर रेडी कर लेना है। तो चलिए अब हमें फ्राई पैन लेना है। इस फ्राई पैन में हमें जो है बटर ऐड करना है। आप चाहे बटर या फिर घी कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इन्हें ऐड करने के बाद जो है अच्छे से स्प्रेड कर देना है पूरे फ्राई पैन पे अपने घी को। और जो अभी हमने बैटर रेडी किया था उस बैटर में ये वाइट ब्रेड को हमें इस तरीके से डालना है और अच्छे से सारी वेजीज को कोट कर देना है इसके ऊपर। तो बस इस तरीके से जो है वेजीज को कोट कर देना है। तो बस वेजीज कोट करने के बाद जो है अब हमें इन्हें फ्राई पैन में डालना है। तो इस ब्रेड को मैंने जिस साइड से वेजेस को कोट किया है ज़्यादा उस साइड की तरफ फ्राई पैन पे डाल दिया है और इसके ऊपर जो है ब्रेड के ऊपर और वेजेस को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे जो हमने बैटर रेडी किया है उसमें से लेके। तो बस अच्छे से स्प्रेड कर देंगे इसे। और जब ये एक साइड से सिक जाए, इसे हमें जो है सिकने देना है 2 से 3 मिनट। जब ये एक साइड से सिक जाए इसके बाद हमें जो है इसके ऊपर घी और ऐड करना है ब्रेड के ऊपर पलटने से पहले। तो ये जो है घी डाल देंगे इसके ऊपर। घी डालने के बाद अब हमें इसे पलटना है। तो बस इस तरीके से बहुत ही आराम से हमें पलट देना है अपनी ब्रेड को। तो बस पलटने के बाद जो है इसे हमें इस तरीके से दोनों साइड से अलट पलट करके सेक लेना है। तो बस अच्छे से सिक जाए जब ये दोनों साइड से, इसके बाद हमें इसे फ्राई पैन में से निकाल लेना है और अपनी प्लेट में डाल देना है। तो चलिए इसी तरीके से हम अपनी और भी ब्रेड को रेडी कर लेते हैं। तो बस इसी तरीके से मैंने सेम प्रोसेस में अपनी और ब्रेड्स को जो है बैटर में इस तरीके से डाल दिया है और अच्छे से कोट कर दिया है इसे वेजीज से। तो कोट करने के बाद अब इसे हमें फ्राई पैन में अच्छे से सेक लेना है दोनों साइड से। तो बटर आपको इसमें जब भी आप ब्रेड सेके ज़रूर डालना है। तो बस इस तरीके से बहुत आराम से इसमें डाल देंगे हम फ्राई पैन में। उसके बाद इस तरीके से दोनों साइड से अलट पलट करके अच्छे से हमें सेक लेना है। तो बस चलिए अब इसे हमें जो है प्लेट में डाल देना है। प्लेट में डालने के बाद अब हमें इसे करना है सर्व। तो सर्व करने से पहले हम इसे करेंगे कट। तो कट करने के लिए आप चाहे तो इसके 4 पीसेस भी कर सकते हैं। मैंने इस तरीके से ब्रेड पकौड़े की शेप में इसे कट किया है। तो बस इस तरीके से कट करने के बाद मैं इसे सर्व करूँगी tomato सॉस के साथ। आप चाहे इसे केचप सॉस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है, 10 मिनट में बन के रेडी हो जाती है ये। तो रेसिपी पसंद आए ट्राई कीजिएगा। रेसिपी को लाइक शेयर करना प्लीज़ ना भूलें।